सबी को नमस्कार Chemistry by Kapil Dangesar YouTube चैनल पे P-Block Elements के पार्ट 19 में आज अपन पढ़ेंगे Group 16 Elements में Sulfur के एक बहुत ही important compound Sulfur Dioxide के बारे में Sulfur Dioxide SO2 के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले देखते हैं अपन इसका निर्माण मतलब Synthesis की बात कर रहे है निर्माण में देखिएगा कई विदिया हैं निर्माण की सबसे पहली विदि में अपन देखें कि अगर गंधक को या Sulfur को YU के साथ मतलब Oxygen के साथ गरम करते हैं तो Sulfur Dioxide Gas का निर्माण होता है गंधक Oxygen की विदि में गरम करेंगे तो SO2 Gas बनेगी दूसरा प्रियोक्षाला में SO2 Gas कैसे बनाते हैं तो प्रियोक्षाला विदि देखिए कोई Sulfite लवण है उसकी क्रिया अगर संद्र S204 के साथ करवाई जाए तो SO2 Gas निकलती है जैसे उदारन ले Na2SO3 मतलब यह क्या हो गया Sodium Sulfite हो गया इसकी क्रिया किस से करवा रहे है S2SO4 Sulfuric Acid वो भी कैसा है संद्र है तो इससे SO2 Gas बनेगी कैसे बनेगी देखिएगा Na2SO4 प्लस SO2 प्लस S2O यह भी क्रिया होती है तो देखिए यहाँ पे Na2SO4 यहाँ पे आ गया 2 और यह 2S2O निकल गया Sodium Sulfite है वो किस में बदल गया Sodium Sulfate में और साथ में SO2 Gas निकली तो यह है प्रियोक्षाला विधी कि Sulfite लवन की क्रिया संद्र है स्द्र है स्द्र है स्द्र है कराने पर Sulfur Dioxide Gas बनती है ठीक है तीसरी विधी देखिएगा अगर कोपर छिलन मतलग कोपर धात्तु की बात कर रहे हैं कोपर छिलन की बात कर रहे हैं उसकी क्रिया अगर संद्र S2SO4 से कराएं संद्र S2SO4 से कराएं कोपर धात्तु की क्रिया अगर संद्र S2SO4 से कराते हैं तो देखिए क्या बनेगा CuSO4 Copper Sulfate प्लस SO2 प्लस S2O बनता है तो यहां इसको अगर आपने संतुलित करें तो यह हो जाएगा 2 यहां पे मैं संदर लिख देता हूँ और S2O कितने निकल गए 2 तो copper छिलन की क्रिया अगर संदर S2O 4 से कराते हैं तो copper sulfate के साथ में क्या निकलेगा सहुत पाद के रूप में sulfur dioxide gas का निसकासन होता है तो इस तरह से भी आप sulfur dioxide gas बना सकते हैं फूर्थ विधी देखिए जब अपने धातु करम पढ़ते हैं तो धातु करम में अपने देखा कि जो धातु के sulfide IS के हैं उनको oxide में कैसे बुदला जाता है भर्जन विधी के दुआरा और भर्जन का मतलब होता है sulfide IS को YU की उपस्तिती में मतलब oxygen की उपस्तिती में गर्म करना तो sulfide IS को यसे लिखेंगे आप sulfide IS को के भर्जन दुआरा और भर्जन का आर्थ लिख देता हूं यहां पर भर्जन क्या है YU की उपस्तिती में गर्म करना और YU का मतलब हो गया oxygen से क्योंकि ज़्यादा तर जो भाग है YU का वो तो nitrogen gas के रूप में जो अक्रिय है और दूसरा बड़ा भाग है वो oxygen के रूप में है तो oxygen है वो क्रिया करेगा sulfide IS कोंकि साथ उदारन लें जैसे FES2 क्या है iron piretis iron piretis को YU की पस्तिती में गर्म कर रहे हैं तो क्या बना Fe2O3 प्लस SO2 Fe2O3 और सहुत पाद गे रूप में SO2 gas प्राप्त होती है संतुलित करें इसको देखिए जैसे ये 2 तो ये हो गया 4 sulfur हो गए 8 और देखिए oxygen कितने हो गए इसमें 3, 2, 6 oxygen तो ये 8, 2, 16 ये 22 oxygen मतलब यहां आगया 11 तो iron piretis का अपन example ले रहे हैं यहां पे iron piretis जो की लोहे का sulfide is कहे उसको YU की उपस्तिती में गर्म करेंगे तो sulfur dioxide gas प्राप्त होती है सहह उत्पाद के रूप में तो इस तरह से ये कुछ विदियां है इन विदियों के द्वारा sulfur dioxide gas का निर्मान कर सकते हैं अब देखिए निर्मान कर लिया अपने निर्मान करने के बाद जैसा अपने पिछले कुछ योगिकों में देखा है अपने एक निशित क्रम के आधार पर चलते हैं निर्मान के बाद क्या देखेंगे अपन structure, sunrachna structure of SO2 sulfur dioxide की sunrachna अब देखिए इसकी जो sunrachna है कई बार ये confuse करती है कि SO2 है वो CO2 के समान ही उसकी sunrachna होनी चाहिए लेकिन ऐसा नहीं होता है चलो इसकी तुलना कर लेते हैं CO2 के साथ में CO2 जो होता है उसकी सन्चना इस प्रकार से है C double bond O और इधर भी double bond O ये उसकी सन्चना है और जो carbon है केंद्रिये परमानू वो SP संक्रित होता है SP संक्रित है और आकरती कैसी है इसकी रेखिए लीनियर होता है CO2 और लीनियर होने के कारण ये एधरुविये है एधरुविये प्रकार्टी की होती है CO2 गैसे अब SO2 की बात करें देखिएगा SO2 की अगर ऐसी ही सन्चना मा बनाऊं जैसे देखो ये मैंने बना ली ठीक है लेकिन अब देखिए यहां पर सल्फर के सियोजी कोस में होते है 6 इलक्ट्रोन, कार्बन के सियोजी कोस में होते है 4 इलक्ट्रोन कार्बन ने 4 इलक्ट्रोन काम में ले लिये यहां पर 2 इलक्ट्रोन इधर डबल बोन में आगए Sulfur के पाख 6 Electrons है 2 इधर Double Bond में आगे 2 इधर Double Bond में आगे और 2 Electrons Lone Pair के रूप में है ये Lone Pair क्या करेगा इन बंद यग्मों को पृती करशित करेगा दबाएगा तो दबाने से क्या होगा जो Ayaltu की सन्यजना है वो रेखियन रहकर कैसी हो जाती है V-shape हो जाती है V-shape मतलब बंकित हो जाती है तो SO2 रेखिये नहीं होता है क्यों? क्यों केंद्रिय परमानु सलफर पर एक लोन पेर पाया जाता है वह लोन पेर बंद युगमों को प्रतिकर्शित करके धकेल देता है तो इधर क्या हो जाता है? सनचना बंकित हो जाती है अब इसमें भी अनुनाद पाया जाता है तो SO2 की जो सनचना है उसमें अनुनाद देखियेगा S double bond O और यहाँ पर यह oxygen मतलब उपसे अशन जगद बंद जिसमें oxygen पे माइनस और sulfur पे प्लस होता है एक सनचना यह हो गई और दूसरी सनचना है इसकी कि यह double bond इधर हो सकता है इधर एक कलबंद हो सकता है इस oxygen पे माइनस यह oxygen double bond से जड़ा हुआ है और इस sulfur पे प्लस तो यह दो अनुनादी सनचना इस SO2 में पाई जाती है इसका जो बंद कौण है वो है 119.5 degree यह SO2 का बंद कौण होता है यह सनचना तो हो गई इसके अनुनादी संकर की सनचना और यह सनचना हो गई कैसी सनचना हो गई इसके अनुनादी सनचना इं और देखिए अगर मैं इसको यह लिखना चाहूँ यह लो इसमें माइनस हाफ और माइनस हाफ दोनों ऑक्सिजन पे बटा हुआ है और सलफर पे एक प्लस आ गया देखिए एक बार ऑक्सिजन पे इस माइनस इस पे आया माइनस और दूसरे सनचना में इस ऑक्सिजन पे माइनस है मतलब एक माइनस दो अक्षिजन पे घूम रहा है तो दोनों अक्षिजन पे माइनस आफ माइनस आफ अपन दिखा सकते हैं तो S2 की ये अन्वादी सनचना है तो S2 की सनचना कैसी हुई बंकित हो गई मुड़ी हुई सनचना है वी शेप सनचना है 119.5 डिगरी का बंद कौन इसमें होता है तो ये हो गई सनचना सनचना के बाद अपन देखते हैं इसके गुण गुणों में दो प्रकार के गुण पड़ते हैं भुत्ति गुण और रासायनिक गुण तो प्रोपर्टीज में दो गुणों में सबसे पहले अपन देखते हैं फिजिकल प्रोपर्टीज भुत्ति गुणों के अपन बात करेंगे अब भुत्ति गुणों में देखिए सबसे पहले देखिए रंग तो इसका रंग है रंगहीन कोई रंग नहीं होता है CO2 का कोई रंग नहीं है SO2 का भी कोई रंग नहीं है गंध गंध है इसकी तीखी गंध है जबकि CO2 गंधहीन होता है तो रंगहीन है और गंध है इसकी तीखी गंध होती है जल में विलेता तो ये जल में विले होता है अत्य धिक विले होता है विले क्यों होता है क्योंकि जल के साथ इसका जो विलियन है वो अमली प्रकरती का हो जाता है जैसे देखिए SO2 है उसको जब जल में प्रवाहित करेंगे तो बनेगा S2, SO3 Sulfurus Acid बनता है Sulfurus Acid मतलब ये अमल है तो अपन कहेंगे कि SO2 का जल ये विलियन अमली प्रकरती का होता है ठीक है अब ये जो जल में विलेता वाला गुण है ये CO2 के समान ही है अपन इसकी तुलना भी करेंगे CO2 के साथ में एक अलग से टोपिक ले लेते हैं अपन CO2 के साथ तुलना बहुत वार पूछा भी जाता है वो अपन ले गे तो ये इसका जल ये विलियन है वो कैसा है अमली प्रकरती का है SO2 को बंडारित कैसे करते हैं बहुत उच्छ दापर दाब ये लगवल पन उच्छ मतलब दो वायू मंडलिये दापर दो वायू मंडलिये दापर निम्न तापर इसे द्रवित करके स्टील के सिलेंडर में बंडारित करते हैं बंडारित स्टील के सिलेंडर में इसे बंडारित किया जाता है तो ये हैं इसके कुछ भोतिक गुण अब देखिए रसाइनी गुणों में अपने इसके कुछ अभिक्रियाएं पड़ेंगे और साथ में इसकी तुलना करते हैं CO2 गैस के साथ क्योंकि इसके कुछ गुण है वो CO2 से मिलते जुलते हैं तो देखिए दूसरे गुण हो गया इसमें Chemical Properties Chemical Properties Chemical Properties में देखिएगा सबसे पहले मैं ले रहा हूँ SO2 की CO2 से तुलना तुलना करवाते हैं अपन ठीक है SO2 भी गैस है और CO2 भी गैस है कुछ तुलना अपन कर रहे हैं देखिए CO2 कैसा है रेखिये है एद हुए है और SO2 कैसा है बंकित है और ध्रूविय प्रकर्ति का है यह तो हो गया अंतर ठीक है और भी अंतर आएगा यह सन्विचना का अंतर आ गया दूसरी तुलना देखिए CO2 को S2O में प्रवाहित करें तो उसका विलियन बनता है S2CO3 कार्बोनिक एसेद मतलब अमलिय प्रकर्ति का जलिय विलियन होता है CO2 का वैसे ही SO2 है उसको जल में प्रवाहित करेंगे तो बनेगा S2SO3 Sulfurus acid तो दोनों में समानता हो गई के नहीं अपन तुलना करें तुलना में अंतर भी आते हैं और समानताएं भी आती है तो CO2 का जलिय विलियन भी अमलिय प्रकर्ति का है और SO2 का जलिय विलियन भी अमलिय प्रकर्ति का होता है नेक्स्ट देखिए CO2 और SO2 दोनों अमलिय प्रकर्ती की है CO2 ए SO2 अमलिय प्रकर्ती दर्शाते है अमलिय प्रकर्ती के लिए देखिए जैसे एक उधारन ने चुन्ने का पानी ले लेते है चुन्ने का पानी का सुत्र क्या है CAOH होल्ड ट्वाइस यह चुन्ने का पानी है इसे बुझा हुआ चुना भी कहते है इसमें जब आप CO2 गैस प्रुवाइट करेंगे तो क्या बनेगा CACO3 प्लस S2O केलसियम कार्बोनेट बनेगा और S2O इसमें से निकलेगा केलसियम कार्बोनेट और इसका रंग कैसा होता है दूधिया ठीक है वैसे ही अगर आप चुन्ने के पानी में SO2 गैस प्रुवाइट करेंगे तो बनेगा CA SO3 प्लस S2O केलसियम सलफाइट बनेगा केलसियम सलफाइट और इसका रंग भी कैसा है दूधिया तो देखिए आपने केमेस्ट्री के प्रियोग में बहुत बार ये देखा होगा कि निकलने वाली गैस को अगर चुन्ने के पानी में प्रुवाइट कर देते हैं और उसका रंग दूधिया हो जाता है तो वो गैस या तो CO2 है या SO2 है तो कार्वन डायोगसाइड और सल्फर डायोगसाइड दोनों के ऐसे चुन्ने के पानी में से प्रुवाइट करने पर उसका रंग दूधिया कर देती है तो दोनों में ये समानता हो गई लेकिन अगर इन दोनों में से ये पता करना हो कि CO2, SO2 में से गैस निकलने वाली गैस कौन सी है तो इस दूधिया पतो दोनों में आ रहा है दूधिया रंग पता कैसे चलेगा तो अगर और अधिक समय तक प्रुवाहित करें इस विलियन में जैसे ये दूधिया रंग हो गया और इसमें CACO3 और दिर्मान होता है CACO3 का होल्टवाइस कैल्सियम बाई कार्बोनेट और कैल्सियम बाई कार्बोनेट रंग हीन होता है जबकि अगर आप कैल्सियम सल्फाइट के जलिय विलियन में SO2 को अधिक समय तक प्रुवाहित करेंगे तो CAHSO3 कैल्सियम बाई सल्फाइट नहीं बनेगा तो इसका मतलब देखे यहां पर अपन जैसे पता करना चाहें कि किसी भी प्रियोग में निकलने वाली गैस CO2 है या SO2 है तो क्या करेंगे चुनने का पानी लेंगे उस चुनने के पानी में निकलने वाली गैस को प्रुवाहित करेंगे तो प्रुवाहित करने पर अगर चुनने के पानी का रंग दूद्या हो गया तो निकलने वाली गैस या तो CO2 है या SO2 है ठीक है अब इन में से कौन सी है वो पता कैसे करेंगे तो उस दूद्या रंग वाले पानी में चुने के पानी में निकलने वाली गैस को और अधिक समय तक प्रवाहित करते जाएं तो अगर उसका रंग उड जाता है वो रंग हीन हो जाता है तो निकलने वाली गैस है CO2 और अगर रंग नहीं उड़ा तो इसका मुतलब निकलने वाली gas कौन सी है? SO2 होती है तो ये आपके प्रियोग में अपन भोध बार देखते हैं, chemistry के जो practicals हैं, उसमें इस तरह का अपन प्रियोग देखते हैं तो ये तूलना हो गई CO2 की और SO2 की बहुत अच्छा टोपिक है इसको आप ध्यान से समझेगा अब देखिए जो SO2 है उसको अपन अमलिय प्रकर्ति का बता रहे हैं तो इसका मतलब ये अक्षार से क्रिया करेगा, SO2 प्लस NaOH तो क्या बनेगा? Na2SO3 प्लस S2O जैसा केल्सीम हैडॉक्साइड बना वैसा ही इसमें भी सल्फाइट बन रहे है तो यहां दो लगा दूँ तो यह हो गया और SO2 निकल गया SO2 इम सल्फाइट बना SO2 सल्फाइट और SO2 क्या है? लवण है SO2 अच्छार के साथ वे योगी क्रिया करके जो लवन देते हैं और जल देते हैं वो क्या हो गए अमल हो गए तो A-S-O-T-O की प्रकरती कैसी है अमली ये प्रकरती है तो अक्षार के साथ ही आसानी से क्रिया कर सकती है नेक्स्ट गुण देखिएगा इसका नेक्स्ट रासाइनी गुण में अपन देखें कि अगर A-S-O-T-O की क्रिया C-L-T-O की क्रिया किसकी उपस्तिती में चार कोल की उपस्तिती में तो बनेगा A-S-O-T-O-C-L-T-O मतलब सल्फियूरिल क्लोराइड सल्फियूरिल क्लोराइड का निर्मान होता है A-S-O-T-O की क्रिया C-L-T-O से करा देने पर और देखिए अगर A-S-O-T-O का ओक्सिक्रन करवाया जाए वेनेडियम पेंटा ओक्साइड की उपस्तिती में तो A-S-O-T-O-T-O बनती है दो और दो और इस SO3 से आगे अपन Sulfuric Acid बना सकते हैं तो ये विधी कैसी विधी है ये विधी है सन्शपर्ष विधी S2SO4 के निर्मान की विधी की मूल अभिक्रिया है सन्शपर्ष विधी किसके लिए होती है S2SO4 के निर्मान की विदी है तो यह देखिए बहुत इंपोर्टेंट है वेनेडियम पेंटा उक्साइड उत्प्रेरक्यू पस्तिती में एसो टू गैस ऑक्सिजन से क्रिया करके सल्फर ट्राय उक्साइड गैस बनाती है ठीक है नेक्स देखिए एसो टू का अप्चायक गुण एसो टू है यह अप्चायक की तरह विवार करती है अप्चायक की तरह देखिए कैसे कुछ उदान ले लेते हैं अपन जैसे एफी थ्री प्लस की क्रिया एसो टू प्लस एस टू से कराते हैं तो बना एफी टू प्लस प्लस एसो फोर टू माइनस और प्लस एच प्लस देखिए कैसे एसो टू है इसमें सल्फर है वो प्लस फोर है और एसो फोर टू माइनस में सल्फर है वो प्लस सिक्स है यहां एफी थ्री प्लस है और बन गया इसमें एफी टू प्लस तो एफी थ्री प्लस से एफी टू प्लस हु गया और एसो टू में प्लस फोर से प्लस सिक्स हो गया तो यह क्या हो गया ओक्सीकरन हो गया तो Fe3 plus का अपचेन किस ने किया SO2 ने कर दिया SO2 ने अपने electron किसको दे दिये Fe3 plus को दे दिये तो ये SO2 क्या हो गया यहाँ पे अपचायक हो गया देखें संतुलित करते हैं इसको आई ये 2 2 2 4 संतुलित हो गया नहीं देखें कैसे Fe1 है, 2 है, यहां भी Fe2 है Sulfur 1 है, Sulfur 1 है Oxygen 2 और 2, 4, 4 Oxygen हो गए Hydrogen भी 4 हो गए आवे संतुलित करें, इधर 6 plus है और इधर देखें 4 plus ये, 4 plus ये, 8 plus में से 2 माइनस गया, तो 6 पलस इधर संतुलित हो गया तो ये SO2 यहां पर किसकी तरह कारिये कर रहा है अब चायक की तरह कारिये कर रहा है और देखें जैसे MnO4 माइनस प्लस SO2 प्लस S2O इसमें क्या बनेगा Mn2 प्लस प्लस SO4 2 माइनस प्लस S2O ये अभिक्रिया है, देखें MnO4 माइनस में मैंगनीज है प्लस 7, SO2 में सल्फर है प्लस 4 तो प्लस 7 से मैंगनीज किस में बदल गया, प्लस 2 में बदल गया, तो क्या हो गया इसका अप्चेयन हो गया और इसका अप्चेयन किस ने किया सल्फर ने, देखें, प्लस 4 से प्लस 6 हो गया सल्फेट में प्लस 6 है, तो इसका क्या हो गया, ओक्सीकरन यह ओक्सिक्रन हो गया, ठीक है, जो अप्चायक होता है उसका ओक्सिक्रन होता है, क्योंकि वो स्यमिलेक्ट्रोन दूसरे को दे देता है, ठीक है, तो यह ओक्सिक्रन हो गया, अब देखे, यहां S2 हो नहीं है, Sorry, H+, है, है ज्यान दीजिएगा है ठीक है अब इसको देखिए संतुलित करने की अपन कोशिस करते हैं देखिए दो चार दो दो और यहां औक्षिजन को संतुलित करें तो यहां पर यह पांच और यह पांच तो इस अभिक्रिया की द्वार अपन बता सकते हैं कि जो SO2 है वो अप्चायत की तरहे विवहार करता है ठीक है तो यह हो गए SO2 के रासायनिक गुण अब अपन देखते हैं SO2 के उप्योग तो उप्योग देखिए क्या क्या है यूजज में सबसे पहला उप्योग प्रियोग शाला अभिक्रमक के रूप में यह प्रियोग शाला अभिक्रमक के रूप में काम में आता है दूसरा सल्फियूरिक एसेड के निर्मान में जब यह अपने विदी देखी थी सनिस्पर्श विदी एक विदी और होती है सीसा कक्ष विदी उससे भी सल्फियूरिक एसेड बनाते है अपने एसोर्टू के द्वारा ही तीसरा देखिए विरंजत के रूप में विरंजत के रूप में इसका उपियोग किया जाता है विबिन ओन वगेरा हैं कपड़े वगेरा हैं उनका विरंजन इसके द्वारा अपन करते हैं और देखिए इसमें पूति रोधी वी संक्रामी के रूप में इसका उप्योग किया जाता है डिसिंफेक्टेंट के रूप में अपन काम में लेते हैं जिसे पोचा वगरा लगाते हैं वो डिसिंफेक्टेंट होता है वी संक्रामी होता है तो उसके रूप में भी अगर आपको बहुत निम्नत आपमान प्राप्त करना है तो उसके लिए भी अपन द्रव-SO2 को काम में ले सकते हैं तो यह थे सल्फर डायोक्साइड के उप्योग नेक्स्ट वीडियो में अपन सल्फर की एक और इंपोर्टेट योगी के साथ मिलेंगे तब तक के लिए हाद दोते रहिए स्वस्त रहिए परिवार जनों का ध्यान रखिए मेरे वीडियोस देखते रहिए बहुत बहुत धन्यवाद